नमस्कार दोस्तों फिर से सागत आपका मेरे यूटुब चैनल mlv-study में है आज हम पढ़ेंगे properties of wave function यानी जो तरंग भलन के गूण आज हम पढ़ेंगे तरंग भलन के गूण हिंदी में बॉलते हैं तरंग भलन के गूण तो दोस्तों तरंग भलन के बारे में पिछले वीडियो में देखा था तरंग भलन क्या होता है प्राइक्ता करनेतु क्या होता है और नौर्मिलाइशेशेशन function यानी कि स्तामानिय क्रेंच यह सब हमने पिछले वीडियो में देग लेता तो आज हम बताइङे कि तरंग फलन के इसमें फ़ीस्ट प्रोपरेटी यह फिल में की कि जो सही होता है मतलब की जो तरंग फलन होता है और उसका डेरिवेटीव वित रेस्पेक्ट टू ठाइम वह एक तो तरंग फिलन और उसका का derivative i respect to time वो क्या होना चाहिए वह क्या होना चाहिए हमेशा एकल मानी हमेशा एकल मानी यानि की single वेल्यूड होनी चाहिए single वेल्यूड तो दोस्तों फॉस्त प्रोपरटी क्या हो गई की जो साई और तो स्का फर्स derivative क्या होना चाहिए हमेशा एकलमानी होना चाहिए या फिर फिर single valued होना चाहिए एकलमानी का मतलब यह होता है कि जो हमारा जो साहिफ फंक्षन है वो किसी एक particular range में exist करना चाहिए योनीक कि वो infinity पर एकजिस्ट करें तो जैसे हमारे पास कोई range x और x x plus dx तो यह साई है ना जो हमेशा इसी जो यह रेंज है इसी के अंदर एक्जिट करना चाहिए यूनिक इस रेंज को छोड़कर यह किसी इंपिनिटी पर चला जाए ऐसा कभी नहीं हो सकता इसका दूसरी प्रोपर्टी यह होती है कि दोस्तों जो यह साई एक तो वेव स्क्वार इंदीगरेबल आयेंटि जी कि हमेशा स्कॉरेंटि यह मतलब होता है üility कि भींसेह मतलब हमारा जो वेव फंक्शन होता है। इस स हमनेख नतर्स की्जर होती हैं दोस्तों स्काफंघूर्च्झ का व と تع यहां पर continues का आईसे यहां से है कि दोस्तों हमारे पास जो वेव फंक्शन है उसकी probability density वन होती है तो हम उसे probability density का भी पता लगा सकते हैं मतलब कि उसके प्राइक्त आगनेतुका पता लगा सकते हैं चोती प्रोपर्टि की जो फॉनक्शन है और उसका फाइस्ट डेस्ट विटरित रिश्टेक्टू टाइम वह एंघनेा सब फॉनना स्संद tum tam फाइस्टे, साई और डी साई बाइडी टी सुट भी फाइनाइट हमेशा, फाइनाइट होने चे, सिंगल वेल्यूड होने चे, सतत होने चे, इंटिग्रेटर होने चे, ठीक है दोस्तों, बाई बाई अगले वीडियो मिलते हैं